गुड मॉर्निंग दोस्तों, गर्मियों का सीज़न चालू हो चुका है। ठंडा ठंडा जूस, आइसक्रीम, सबका मन बस इसी पर लगा रहता है। आज मैं आपके लिए वाटरमेलन का एक बहुत अच्छा जूस का रेसिपी लेकर आई हूँ। अच्छा है किसी भी पार्टी के लिए दोस्तों, वेलकम ड्रिंक के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। ब्रेकफास्ट में बच्चों को, बड़ों को दे सकते हैं। आफ्टरनून भी अगर आपका कुछ ठंडा ठंडा खाने का मन कर रहा है तो एकदम लो कैलोरी में, बिना शुगर में ये वाटरमेलन का जूस बनाइए। हेल्दी भी रहेगा, घर का बना हाइजीनिक भी रहेगा और टेस्टी भी रहेगा। बहुत जल्दी बन जाएगा ये फ्रेश summer drink है दोस्तों, बहुत अच्छा लगेगा। मुझे पता है आपको ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मैं आपको बताती हूँ कि मेरी इजी इजी रेसिपीज़ जो होती हैं आप अपने बच्चों को बताइए, जिससे वो भी खाना बनाना बहुत आसानी से बहुत जल्दी सीख जाएंगे। एकदम आसान है दोस्तों इसे बनाना कि जब आप बनाएंगे तो बस पाँच मिनट में ये बन के तैयार हो जाएगा। आइए दोस्तों हम इसे बनाना शुरू करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए और जिन लोगों ने कर दिया है उनको बहुत बहुत थैंक यू. बाज़ार से एक फ्रेश वाटरमेलन लेकर आ जाइए दोस्तों, थोड़ा मीठा अच्छा वाला वाटरमेलन देख के ले आइए। मैं एक वाटरमेलन लेके आई, लगभग दो किलो के आसपास का था। जितनी आवश्यकता है उतना जूस बना लीजिए। मैंने काटा तो अंदर से बहुत फ्रेश और बहुत अच्छा वाटरमेलन एकदम निकला है। इसे कट करने के बाद मैंने इसके छोटे छोटे क्यूब्स कट कर लिए हैं और बीज जितना हो सकता है उतना निकाल दीजिए, क्योंकि बीज जब हम पीसेंगे तो टेस्ट चेंज कर सकते हैं, इसीलिए जितना हुआ उतना, ज़्यादा मेहनत मत कीजिए, जितना होता है उतना निकाल लीजिए। दो नींबू का रस है, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग नींबू का रस इसमें ऐड कर सकते हैं। फ्रेश पुदीने के पत्ते हैं, मिंट लीव्स है, एकदम फ्रेश है दोस्तों, बिल्कुल भी गले हुए ना हो, एकदम फ्रेश रहे तो बहुत अच्छा है। आप फ्रेश मिंट लीव्स ले लीजिए, एक बाउल में मैंने आवश्यकता अनुसार ये भी ले लिया। सबसे पहले मैंने अपने मिक्सी के जार में मेरे जो वाटरमेलन थे उनको डाला और बिना पानी के, ध्यान रखिए दोस्तों पानी नहीं मिलाना है क्योंकि वाटरमेलन में अपने आप में बहुत पानी होता है। इसको चला लिया, जब एक बार चला लिया फिर उसके बाद मैंने इसमें पुदीने के पत्ते डाले, फिर इसको दोबारा चला लिया। पुदीने के पत्ते और वाटरमेलन दोनों को एक साथ हमें नहीं चलाना है। इसके बाद मैंने इसमें एक चम्मच नींबू का रस मिलाया। एक बार जब दोस्तों जब इसको चलाया तो आप देखेंगे कलर चेंज हो चुका है। पुदीने के पत्ते और नींबू जो है हमारे वाटरमेलन के जूस में मिक्स हो चुके हैं। अब मैंने एक मोटी छलनी ली है, बारीक मत लीजिए दोस्तों, थोड़ी मोटी छलनी चाहिए क्योंकि जिस इसका मोटा मोटा पल्प और बीज अलग करने हैं, हमें एकदम इसे बारीक नहीं छानना है वरना सारा टेस्ट भी चला जाएगा और सारा पल्प भी चला जाएगा। इसीलिए मोटी छलनी से इस तरह छाना, थोड़ा चम्मच की सहायता से इसको हिला दिया तो आप देखेंगे थोड़ा सा पल्प और मिंट के लीव्स और जूस अलग हो चुके हैं। जूस आप देख सकते हैं कितना फ्रेश है। अगर आपको थोड़ा पल्पी पसंद है और आपने बीज अच्छे से निकाल दिए हैं तो आप थोड़ा सा पल्प भी इसमें ऐड कर सकते हैं। ये आपके टेस्ट पे बहुत डिपेंड करता है। बच्चों के लिए दोस्तों थोड़ा पल्प कम पसंद करते हैं, इसीलिए मैंने पल्प निकाल दिया। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ब्लैक सॉल्ट ऐड किया है। दोस्तों वाइट सॉल्ट नहीं ऐड करना है, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, वाइट कर दीजिए, लेकिन ब्लैक सॉल्ट से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। जब आप इसे बनाएं तब इसे फ्रेश फ्रेश ही बनाकर पी लीजिए, क्योंकि लेमन और सॉल्ट मिक्स करने के बाद में इसका टेस्ट चेंज हो जाता है। जब आपको पीना है दोस्तों तभी जल्दी बनाइए। अगर पल्प निकाल के जूस को रख लीजिए, लेमन और सॉल्ट बाद में ऐड कर दीजिए, आप ऐसा भी कर सकते हैं।
मैंने एक सर्विंग ग्लासेस में दोस्तों अपना जूस डाला और जो पुदीने के फ्रेश पत्ते थे वो थोड़े से क्रश करके डाल दिए और थोड़े से डेकोरेट कर दिए। कितना टेस्टी और यम्मी है। ब्लैक सॉल्ट के फ्लेवर से दोस्तों पुदीना और नींबू के साथ में बहुत अच्छा टेस्ट आ रहा है। आप थोड़े से आइस क्यूब इसमें ऊपर से डाल दीजिए। मुझे थोड़ा सर्दी थी इसीलिए मैंने आज इसको ऐसे ही बनाया है। आइस क्यूब के साथ में बहुत टेस्टी लगेंगे, बहुत अच्छे लगेंगे। एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे बताइए कि जब आपने ये बनाया तो ये कैसा बना था। अगर आपको इसमें कुछ डाउट है तो आप मुझे वो भी कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बहुत आसान सा दोस्तों ड्रिंक है। नॉर्मल वाटरमेलन खा खा के अगर आप बोर हो गए हैं तो ऐसा ड्रिंक बना लीजिए। सबको, बड़ों को, बच्चों को बहुत पसंद आएगा। कोई गेस्ट आने वाले हैं दोस्तों उनके लिए भी ये जूस जो होता है ये हमारे बॉडी में पानी की कमी को पूरा भी करता है और ठंडक भी बहुत देता है। हम सभी को वाटरमेलन के बेनिफिट्स तो पता ही हैं। तो दोस्तों अगली बार इस जूस को बनाइए और मुझे ज़रूर याद कीजिए। कुकिंग विद शक्ति में दोस्तों मैं ऐसे ही आपके लिए हर बार नई नई आसान सी, ईजी और हेल्दी रेसिपीज़ लेकर आती रहूँगी। अगली बार फिर मिलती हूँ दोस्तों, तब तक के लिए थैंक यू.